Hi mommies and daddies, welcome back to MomCom India. क्या आप जानते हैं कि statistics के अनुसार, अगर एक car crash होता है, तो car seat की वज़ा से risk of serious injury reduce हो जाता है by 71-82% versus only using a seat belt. And booster seat की वज़ा से यही risk reduce होता है by 45% versus using a seat belt. इतने strong statistics के बावजूत, काफी countries में car seat use करना mandatory नहीं है. तो क्या ऐसे में parents को car seat के लिए opt नहीं करना चाहिए? इसी बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में, इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा because child safety के perspective से यह एक बहुत important वीडियो है और like बटन जरूर हिट कर दीजेगा. तो let's get started. मैं इंडिया में रहती हूँ तो यहां की बात करते हैं. यहां पे car seat use करना mandatory नहीं है. बहुत सारे parents opt करते हैं कि वो बच्चों को गोध में बिठा के travel करें, बच्चे भी comfortable रहते हैं, parents को भी ज़्यादा security लगती है, short distances और कई बार long distances भी वो ऐसे ही travel करते हैं. मैंने भी अपने बेटे के साथ ऐसा किया है, बट इसलिए नहीं क्योंकि मैं car seat opt नहीं करना चाती थी, बट इसलिए क्योंकि मेरे बेटे ने शुरू में car seat के साथ adjust नहीं किया, मैं उसे car seat पे बिठाती थी, वो 5-10 मिनट बैठता था और फिजित करता था कि उसे मेरी गोध में आना है, उस time पे तो मैं give up कर देती थी, बट मैंने कोशिश करना नहीं छोड़ा, मैं उसे constantly ये समझाती रही कि car seat यूज करना important है, जैसे daddy seat belt लगाते है, mama seat belt लगाती है, ऐसी ही आपको भी car seat में बैठके seat belt लगाना important है, gradually I am very happy कि उसको ये चीज़े समझ आई with age और अब वो अपनी car seat के बिना travel नहीं करता है, वो उसी में comfortable feel करता है, safe feel करता है and most important because car seat की वज़ा से उसको बैठनी की एक height मिल जाती है, तो आराम से बाहर का view enjoy कर पाता है, जिसकी वज़ा से travel करना भी उसे अब अच्छा लगता है, तो as a mom अपना experience देखते हुए और in statistics को देखते हुए मैं जरूर बोलूँगी कि child safety के perspective से car seat यूज़ करना बहुत ही जरूरी है, अगर आपके बच्चे 0-4 years age group में हैं तो आप एक car seat जरूर लीजिए और अगर आपके बच्चे 4-8 years age group में हैं तो आप booster seat जरूर लीजिए and travel के time पे बिलकुल secure feel करिये, तो अब आपको बताती हूँ कि हम कबीर के लिए currently क्या use कर रहे हैं, काफी time से हम कबीर के लिए love lap की sports convertible car seat use कर रहे हैं, कबीर अभी 3 साल 10 महीने का है और ये car seat perfect है for age 0-4 years, तो अभी कुछ और time में इसको आराम से use कर सकती हूँ, इसका color red होने की वज़े से कबीर इसको और भी ज़ादा enjoy करता है, because ये उसका favorite color है, love lap की car seat में बहुत सारी range है, बहुत सारे colors हैं, तो depending on आपके बच्चे की age, आपकी color choice, आप जाके उनकी range को check out कर सकते हैं, मैं link description box में दे दूँगी, अब important बाते इस car seat के बारे में बताती हूँ, number one, कि ये maximum 25 kg weight handle कर लेती है, number two, इसमें three position seat recline है, तो बच्चा उठा हुआ है, या बच्चा सो रहा है, या बच्चा छोटा है, तो उसके accordingly, आप seat को recline कर सकते हैं, जिससे बच्चे को एक additional comfort बिल जाता है, number three, आप इसे rareward facing और forward facing दोनों ही तरीके से set कर सकते हैं, देखे, अगर बच्चे 0 to 2 year age group में हैं, तो आपको इसे rareward facing position में ही लगाना चाहिए अपनी कार में, और अगर बच्चे 2 to 4 year age group में हैं, तो आपको इसे forward facing position में लगाना चाहिए, that is the safest way of placing the car seat in the car, इसमें five point safety harness है, basically य and side impact protection भी है, so that the child is safely tucked in, इसमें head support है, armrest है and extra soft cushion seat है, जो बच्चे को additional comfort देते हैं for long journeys, यह certified है as per European standards, इसमें 3 level height and harness adjustment भी है, तो बेबी की age और height की accordingly आप इसको adjust कर सकते हो, और अगर आपके बच्चे travel के time पर manching करना पसंद करते हैं, और आपको लगता है कि car seat गंदी हो जाएग तो आपको worry नहीं करना है, इसको आप remove करके wash भी कर सकते हो, इस car seat को install करना बहुत easy था, बहुत quickly install हो गई, इसको use करना बहुत ही easy है, बहुत smooth है इसको use करना and guys, it is great value for money, इस car seat का MRP है Rs. 7195 बच जब हमने इसे Amazon पे लिया था, उस time पे huge discount चल रहा था, हमें ये 32% discount पे उस time मिली थी, so I don't know कि currently क्या discount चल रहा होगा, इसलिए मैं link description box में डाल दूगी, आप जाके check out कर सकते हैं, ये car seat खरीदने से पहले जब हम अपनी research कर रहे थे, तो हमने काफी जगा इस car seat के reviews पढ़े, reviews were outstanding, and it also claimed that more than 99% moms feel that this car seat is safe and comfortable for their babies, after using this car seat for a very long time, I am also a mom who claims the same, Kabir इस car seat में comfortable feel करता है, इसको enjoy करता है, और जब वो इस car seat में बैठता है, तो मैं safe और secure feel करती हूँ, and that is the most important thing when you are traveling with your kid. आप में से बहुत लोग में से पुछते हैं कि मैं Kabir के लिए कौन सी car seat यूज़ करती हूँ, so now you have all the information, link description box में है, आप ये बाली चेक कर सकते हैं, या फिर लवलाप की बहुत सारी range है, और भी car seats है, in fact booster seat भी है उनके पास, आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं. तो next time जब आप अपने बच्चों के साथ travel करें, जैसे आप अपनी seat belt नहीं लगाना भूलते हैं क्योंकि ये एक rule है, वैसे ही उन्हें car seat में टक करना नहीं भूलें, क्योंकि अब आपकी family के लिए ये एक बहुत important rule है. Thank you so much for watching, bye-bye.